सब्सक्राइब कर दोस्तों मेरा नाम सुलिंदर टिवाना और मैं पंजाब के पटेला दिश्टे के चोड़े से गाउं जिंदलबुर का रहने वाला हूं और टिवाना कैनल का एक आउनर हुझी मैं और मैं अपने मरे में आपको बताना चाहता हूं कि मैं रॉट्वाइलर में काफी टाइम से मेहनत कर रहा हूं और उस मेहनत का काफी अच्छा खासा मुकाम भी में को मिल चुक है उसके बदौलत और आज मेरे पास मेरे भाई स्कूंपीडू से पहुंचे है मेरे ग्रीब खान के लिए और दोस्तों रॉट्वाइलर मेरी जान है और चब तक सांस चलेंगे रॉट्वाइलर साथ में चलेंगी इसके अलावा लेडर और भी मेरे मैंने रखे हैं अपने कैनल में अब मेरी मेन ब्रीड जो है वो रॉट वाइलर है और रॉट वाइलर की वज़े से मेरे को थोड़ी बहुत पहचान मिली है अपने ब्रीडर भाईों में आज मैं बहुत खुश हो खुशी महसुत करा हूं कि यह बाई साथ मेरे बाई गुजीन बादिया है तो बहुत अच्छ तकरीबन पंदरा साल से मैं रॉट वाइलर रख रहा हूं और मेरे को अपने मुझे में बोलोंगा तो बड़ी बात हो जाती है लेकिन ऑल ओवर इंडिया में आप जो बाईगी मेरे साथ मेरे को प्यार करने वाले हैं जो मेरे को प्यार करने वाले हैं वो सभी मेरे को जानत तो यह ब्रीड मेरे दिल के अंदर गहराईयों में और रहते संसों तक के रहेगी भी काफी कुते मेरे कैनल में फेमस डॉग रहेंगी उन में से एक पहला डॉग मेरा जो रॉटवाइल था उसका नाम था गड़ेवाज रेजर नाम थे उसका वैसे पैटने मेरे योगी रखा तो टाइटन का बच्चा था उसके बाद तोनी फ्लेश हो जाया और भी बहुत से रह हैं सारे नाम हैं जो अभी मेरे को भी पूरे द्यान में नहीं हैं लेकिन सारे डॉग एक से एक वर्ल्ड वाइड फेमस डॉग से वो सारे और आज की डेट में बगवान की दिया से थोड़ा बहुत इस ब्रीड में मैं कर चुका हूं और आगे और करने की खौयश है अभी अभी एक नहीं चीज एड किया अपने कल में चीज नहीं बोलूँगा वह वो प्रवान का दिया हुआ तोफाए दिये मेरे घोड़े मारबाडी ब्रीड मैंने अभी रखना शुरू किया रिस अदली दो तीन साल से और उनमें भी बड़ीया बगवान ने हाथ पकड़ रख कि मेरे पास हर रोज एक आदा फोन ऐसा आता है जो बंदा पूछता कि भाई सब यह आपकी ब्लड लाइन का है जा फिर आपके डॉप का बच्चा है उनमें से मैक्सिमम फोन जो होते हैं जो बायर्ज होते हैं जो उनको बंदे फोन करते हैं वो फेग होते हैं वो कितनी ज्यादा मेनत होती है उस बंदे की खुद की उसकी फैमिली की कितना पैसा वो बंदा स्पेंट करता है उस चीज के लिए उसके बाद ट्रॉफी आपको जो दिख रही हैं यपी एक दिन में एकठी करी एकठी नहीं की मैंने तो इसके पीछे पता नहीं हजारों मील मै तो किसी भी बंदे का प्लीज आप नाम का मिस्यूज ना किया करो क्योंकि उस चीज से उस ब्रीडर को थोड़ी सी उसकी फीलिंग जो होती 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 है कि यह मैं दिन लाथ अपने लिए वर रहा हूं अपनी फैमिली के लिए अपने डॉप के लिए और बंदा मेरा नाम मि विए उसका अपने और गोरे तो एक जजारे जिसको श्यवसार है जैसे पंजाबी में बोल लेते हैं कि टूपी डालना वह ऐसे ही टुपी ढरते हैं कि बंदे का दिल तूट जाता है और वा गेम से उखके दूर हो जिए है ऐर नहीं जे बड़ी फै सके दीज गरित लाग जोड़े गोरे उनके बारे में थोड़ा जानकर ये आपके साथ सेट करूंगा और उनकी थोड़ी पोटो जा वीडियो जो भी मेरे पास है जा लाइव आपको देखाने की कोशिश करेंगी हाँ जी दोस्तों ये एक फीमेल है जी ये मेरे कैनल की ब्लड लाइन से लेकिन इसक प्रांस से आया था वो डॉग और ये प्रोक्समेटली चार मेने की हो चुकी है जी और अगले साल इसको भी शोग करेंगे अपनी मां की तरह जीते की और इवन इसकी जो नानी है उसका नाम है याना याना ओड़ी वेड़न ओरा वह अपने आप में लेजंड फीमेल बन को फूट प्रिंट को फॉलो करेंगी और यह भी शो में अपना नाम कमाएंगी थोड़ा बहुत कि यह मेरा बच्चा है जी इसका नाम है परंबीर ऐ है और भी 13-14 मिने का हो चुका है जे और राजस्थान में एक बहुत ही शांदार गोड़ा है उसका नाम है परम हंस जो इसका फादर है और राजस्थान है बहुत यह अच्छे बोड़ों के बीड़ रहे हैं गजिंदर पाल सिंग पहसाना उनके पास वो गोड़ा खड़ा है और इसकी मां का नाम है फूलमाल और वह फूलमाल लाइनकी ही गोड़ी है बहुत जादा अच्छी गोड़ी है वो भी तो यह मारवाडी जैंजी अभी रिसेंटली मेंने अपने फार्म पैड़ किया इसको अभी आया है थोड़े दिन पहले मेरे पास तो आने वाले समय में इसको अपना घोड़ों के शो में लेकर जाने के लिए त्यार करेंगे कंपिटिशन में तो होसो के हमारा वहां पर लग चलेगा इसके साथ और बाकी दोस्तों जे एक रॉयलिटी का साइन है जो मारवाडी है तो जिस बंदे ने एक वर मारवाडी रख लिए अपने गर पे यह सेम रॉटवाइलर का जैसा ही नशाइन में भी जिसने एक वर पर लिए नहीं सकता गोड़े की उमर नॉर्मली बॉड़ी से हम गैसे नहीं लगा सकते तो इसकी जो है हमेशा दान्तों से परकी जाती है उससे गैस लगा जाता है दान्त देखके जो कि इसकी कितनी एज हो सकती है तो अभी जे जो बच्चा है यह मिल्क टीथ है तो तीरा चौदा मीनी का भीजी हो चुके ऑफ लीडी इसके बाद जा नहीं हो अगे पञे पंजारे उसके बाद जैसे जैसे निकलते हूं एज के साफसे दान्त निकलते है तो गोड़ों की एज सिर्फ दानतों से ही एक गैस लगा अगया साए सकता है वो भी एक्रेश्ट मल्क एज नहीं होती है हां जी दोस्तों यह मेरा गोड़ा है जी अफलातून नाम है आप देखी भी रहे हो यह है वी अफलातून नहीं और अभी यह यंग स्ट्राइलियन है जी अभाब टे अभी जब चार साल को हुआ यह नौ स्टंबर को इसका बर्त था और यह काफी फेमस गोड़े फते का बेटा है जी और इसका जो दादा है एडम वो एक लेजेंडरी गोड़ा था जी मज्जू के लाइन का जे मज्जू की लाइन से गोड़ा है जी है अब देख रहे हो जी कैसा शेतान है पूरा है हां कर दो कर दो दो झाल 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 झाल